नारत संचार के सभी दर्सकों को महाविर सिंग का नमस्कार और आप सभी को नव वर्स 2023 की बहुत-बहुत शुरकामना हैं। आज इस खास वीडियो में हम बात करना चाहते हैं एक अलग तरह के कारेकरम की जो की समय दिल्ली के गड़वाल भवन में चल रहा है। दो जनवरी से ये कारेकरम सुरू हुआ है और बारा जनवरी 2023 तक चलेगा। ये कारेकरम है महिलाओं द्वारा राम निला का मन्चली। राम निला में तमाम भूमिकाएं दसरत की भूमिका राम, लक्षमन, मारीच, सुभाव, मेगनात और यहां तक की रावन हर तरह की भूमिका महिलाओं द्वारा इसमें निभाई जा रही है। इसका निर्देशन भी सुयम महिलाओं कर रही है और कारेकरम में तमाम ब्यवस्ता जो भी देखनी है वो भी महिलाओं कर रही है। हलांकि तबला बजाने वाले हार्मन, धोलक और संगीत काथ उसमें पुरुस उसमें सामिल हैं। लेकिन अभी ने जो किया जा रहा है वो तमाम महिलाओं द्वारा किया जा रहा है। और ये कारेकरम गड़वाल हितेशनी सभा जो की दिल्ली में प्रवासी उत्रा खंडियों की बहुत पुरानी संस्ता है। उसके तत्वाधान में ये कारेकरम हो रहा है, ये संस्ता 1923 में स्तापित हुई थी जैसा कि बताया गया है और इस समें 2023 चल रहा है, 100 साल स्तापदी वर्स इस संस्ता का चल रहा है और इस स्तापदी वर्स में ये संस्ता पहला कारेकरम जिसे महिला ससक्ती करण के तौर पर किय जा रहा है महिलाओं द्वारा ट्रमला का मंचन ये महिलाएं केदार बद्री मानाव स्रम समयती से जुड़ी वी हैं जो की केदार घाटी इसमें ज्यादतर महिलाएं केदार घाटी से पहुंची हैं और इस समयती में पूरे उत्राखंड से अलग-अलग जिलों से करीब 400-500 मह महिलाएं जुड़ी भी हैं तो पहले हम बात करते हैं कि गड़वाल हितेश्वी सभा के अध्यक्ष जो है अजय सिंग विस्ट वो क्या कहते हैं उन्होंने बताया कि ये हमारा स्तावदी वर्स का पहला कारेकरम है इसे महिला ससक्तिकर्ण के तहत हमने ये किया है रामला का म जिल्याल जी जो की ये सदिकारी है और ये पहले रुद्र प्रियाद जिला जो उत्राखंड का रुद्र प्रियाद जिला है उसके जिलादिकारी रह चुके हैं तो उनके कहने पर ये कारेकरम यहां पर हमने किया है दो जन्वरी से बारा जन्वरी दोजार तेईस तक हर दिन साम को चार से सारे साथ बजे के बीच एक कारेकरम मतलब रामला का मंचन यहां हो रहा है गड़ावाल बहुन के सभागार में पंचकोईया रूर पर और उन्हों ने ये बताया है कि अजे सिंग बिस्ट ने बताया कि ये महिलाएं और भी जो स्वहरोजगार के तोर बर भी अन्यकारकरम करती है जैसे कि केदार नाथ मंदिल में जो परसाद जो चड़ाया जाता है उस परसाद को इन महिलाओं का समूत तयार करता है जिसमें चुलाई है लड़ू है गंगाजल बेल पत्रादी तमाम जो परसाद के रूप में चड़ाये जाते हैं ये महिलाएं तैयार करती हैं और उसमें कि सिलाई कड़ाई अन्यकारकरम भी जो है किये जाते हैं और जो संस्ता है परसे सब्सक्रादी उसमें और भी कारेकरम यह करेगी अजय स는데 बताया है कि स्वास्ते जागरुपता के कारेकरम गरामीन इलाकों में किए जाएं गे ये गरामीन स्वास्ते मियों के तहत वरेकरम होगे और गरामीन रोजगार के कि पुछ तॉडर तरीके नए मार्क जो है उनके बारे में चर्चा होगी इस तरह की सभाएं की जाएंगी शांस्कृतिक कारकरम भी की जाएंगे दिली में और उत्राखंड के भीविनिस्वों में एक नाट्यमन्चन जैसे छोटे-छोटे कारिकरम भी ये अपने स्तापदी वर्स में करने जा रहे हैं। पौड़ी होगे 400-500 महिलाएं उनसे इस संस्ता से जुड़ी हैं। और जो रामला का मंचन है उसमें 60-65 महिलाएं सक्रिय रूप से उसमें अपनी भूमी का निभा रही हैं। ये हरबल धूप का भी उनका एक प्लांट है कहते हैं कि हमारा रुद्र प्रियार में। और करीब साथ से 65 महिलाएं काम करती हैं और धूप अगरबती तयार करती हैं। और ये तेरवी रामला इस समय यहां दिल्ली में कर रहे हैं। पहली रामला अगस्त मुनी में उन्होंने की थी। और तेरवी रामला इस समपर्क उन्होंने किया है। और उमीद है कि अगली रामला उनकी अयुद्या में इस साल के अंततर हो सकती है।